और अब चर्चा वास्तुशास्त्र की। वास्तुशास्त्र में कल हमने बताया था कि अलग-अलग रंगों की कैंडल्स के लिए अलग जगह होती है। आज हम इसी बारे में बात करेंगे। कल हमने चर्चा की थी कि हरे रंग की कैंडल के लिए पूर्व दिशा या दक्षिण पूर्व दिशा अच्छी होती है, इससे घर में पॉजिटिविटी बढ़ती है। ऐसे ही दक्षिण पूर्व दिशा में पिंक कलर की या ग्रीन कलर की मोमबत्ती लगानी चाहिए। इससे परिवार के सदस्यों में आपसी प्यार और विश्वास बना रहता है। घर की दक्षिण दिशा में लाल रंग की मोमबत्ती लगाना अच्छा होता है, इससे घर के धन धान्य में वृद्धि होती है, साथ ही वहां रहने वाले लोगों का सम्मान बढ़ता है। घर की दक्षिण पश्चिम दिशा में पीले रंग की मोमबत्ती लगाना अच्छा होता है, इससे घर में पोषण तत्व यानी सबके विटामिन्स और मिनरल्स का बैलेंस अच्छा रहता है। और घर की पश्चिम दिशा में ब्लू कलर की मोमबत्तियां लगानी चाहिए। इस रंग की मोमबत्ती लगाने से घर के सदस्यों का स्वास्थ्य बेहतर रहता है, हर्ष का तत्व उदात्त रहता है। साथ ही घर की उत्तर दिशा में ब्लैक कलर की मोमबत्ती लगाने से क्रिएटिविटी और प्यार बढ़ता है। वास्तुशास्त्र में ऐसी अलग-अलग रंगों के कैंडल्स के लिए अलग-अलग जगह होती है। इसके बारे में उम्मीद है कि आप इस वास्तु टिप को अपनाकर फायदा जरूर उठाएंगे।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।